देखिए, अगर मानसिक बीमारियों की बात करें तो मानसिक बीमारियां बहुत प्रकार की होती हैं। सबसे कॉमन हम लोग जानते हैं डिप्रेशन, एंग्जाइटी जिसको हिंदी में घबराहट कहते हैं, फिर बाइपोलर होता है, फिर ओसीडी बीमारी होती है, नशे की बीमारियां होती हैं। तो देखा जाए तो मानसिक बीमारियों की श्रेणी में बहुत सारी बीमारियां हैं, लेकिन हम लोग ज़्यादातर फोकस करना चाहेंगे समाज में जो बीमारियां बहुत ज़्यादा जो मौजूद हैं, डिप्रेशन, एंग्जाइटी, ड्रग अब्यूज, और आजकल जब से सोशल मीडिया का जो दौर आया है तो आजकल बच्चों में और इवन एडल्ट में भी हम लोग काफ़ी इंटरनेट एडिक्शन या सोशल मीडिया एडिक्शन की समस्या देख रहे हैं।
हाँ DoctorSaheb, जो अभी लेटेस्ट सर्वे आया है जिसके तहत ये कहा जाता है जो हर एक एक आदमी एक घर को छोड़ के दूसरा हर हर घर में एक डिप्रेशन का आदमी, एक दिमागी बीमारी के लोग पीड़ित हैं, डिप्रेशन से पीड़ित समाज में मौजूद हैं, तो इनके बारे में हमें बताएं। पहले तो इनके बताएं जो कोई आपके पास आता होगा तो कैसे आप समझते हैं जो ये दिमागी बीमारी या डिप्रेशन से पीड़ित है और इनकी संख्या कितनी तादाद में, ये जानना बहुत ज़रूरी है लोगों को।
देखिए, अगर डाटा की बात करें तो अगर पूरे विश्व की बात करेंगे तो हर तीन में से एक व्यक्ति को मानसिक बीमारी है और हर पाँच में से एक व्यक्ति को ऐसी मानसिक बीमारी है जिसके लिए उनको इलाज की ज़रूरत है। अब जहाँ तक बात है डिप्रेशन की, तो डिप्रेशन को हम लोग कहते हैं कॉमन कोल्ड ऑफ साइकियाट्री। जैसे आजकल पता है आपको कि शारीरिक बीमारियों में सबसे कॉमन बीमारी क्या है? Common cold, viral flu. तो डिप्रेशन इतना कॉमन हो चुका है कि हम लोग अब इसको कहते हैं कि साइकियाट्री का कॉमन कोल्ड है। और ऐसा कोई घर नहीं है जिसमें किसी न किसी एक व्यक्ति को मानसिक बीमारी न हो। तो हमें इसको, इस बात को समझना होगा कि नंबर काफ़ी ज़्यादा है, करोड़ों की तादाद में। जैसे मैंने कहा, अगर तीन में से एक व्यक्ति को, अगर घर में पाँच या छः व्यक्ति हैं तो उस घर में एक या दो मानसिक बीमार व्यक्ति मौजूद हैं। लेकिन सबसे दुख की बात है कि मानसिक बीमारियां बढ़ रही हैं, लेकिन उस तादाद में हमारे पास मनोचिकित्सक या मनोवैज्ञानिक उपलब्ध नहीं हैं। और मैं एक डेटा बता दूं कि 100 में से सिर्फ 10 लोगों को ही मानसिक बीमारियों का उचित इलाज मिलता है। 90% लोगों को मानसिक बीमारियों का इलाज उपलब्ध नहीं है।
DoctorSaheb, अब लक्षण की बात करें, जैसा कि आप बता रहे थे हर तीसरा आदमी इस बीमारी से पीड़ित है डिप्रेशन से, तो लक्षण की बात करें, कई लोग कहते होंगे मुझे काम में मन नहीं लगता है, इनके और क्या-क्या लक्षण हैं बताएं हमारे दर्शकों को, जो इनमें क्या-क्या फील होता है अंदर से लोगों को।
देखिए, मानसिक बीमारियां अगर हम अलग-अलग तरीके की बात करें तो मैं सबसे पहले बताऊंगा डिप्रेशन।
अब डिप्रेशन, जैसे मैंने कहा, कॉमन कोल्ड ऑफ साइकियाट्री हो चुका है। तो डिप्रेशन में जो सबसे कॉमन लक्षण होता है कि व्यक्ति कहता है कि मुझे आजकल किसी भी चीज़ में मन नहीं लगता, जिसे कहते हैं लॉस ऑफ इंटरेस्ट। फिर उसका ज़िंदगी के प्रति जो लगाव होता है, जो झुकाव होता है, वो धीरे-धीरे कम होने लगता है। फिर इंसान के मन में नकारात्मक सोच आने लगती है। फिर वो धीरे-धीरे उसकी नींद, उसकी भूख और बहुत सारी शारीरिक प्रॉब्लम्स भी आने लगती हैं। और कई बार बहुत सारे डिप्रेशन के मरीजों में ये भी देखा जाता है कि वो लोग अपने आप को नुकसान पहुंचाने लगते हैं और कई लोग तो आत्महत्या के कगार तक भी पहुंच जाते हैं। तो ये सबसे हमारा सीरियस कॉम्प्लिकेशन होता है। लेकिन सबसे कॉमन है मन नहीं लगना, अनिच्छा, अनिंद्रा, तनाव और कई बार व्यक्ति बिना वजह रोने लगता है और वो देखा जाता है कि वो चीज़ों से कटने लगता है, समाज से, परिवार से अपने आप को अलग थलग रखने की कोशिश करता है। और कई लोग तो बिल्कुल बेड रिडन हो जाते हैं, मतलब काम छोड़ देते हैं, खाना पीना छोड़ देते हैं। तो ऐसे लोगों को इलाज की ज़रूरत होती है।